वेलकम टू क्लासिक डिजिटल एजूकेशन क्लासिक डिजिटल एजूकेशन में आप सभी का स्वागत है चात्रो आज हिंदी मेरथान भागतीन करने जा रहे हैं करनाटका स्टेट बोर्ड सेकेंड ए फस्ट एर पी उसी हिंदी सिलेबस में से ग्रामर टॉपिक है क्योंकि आने वाले मिटम examination as well as the final exam के लिए आपके लिए सहायोगी होगी सहायता मिलता है इसलिए वीडियो को अंत तक देखिए चात्रों अभी तक मेरा चानल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कीजिए लाइक कीजिए कमेंट्स कीजिए और शेर जरूर अपने आप मिल जाएगा चलो शात्रों शुरू करते हैं कि अभी तक हमने 50 questions यानि फर्स्ट से लेकर 50 questions तक सौलू कर चुके हैं प्रीवेस वीडियो में भाग एक और दो हिंदी मैराथन में सीख चुके हैं अब अतिरिक्त प्रेश्न लास्ट वीडियो में हमने बताया था कि आपको अगले वीडियो में अतिरिक्त प्रेश्न यानि जो इसमें भी 60 questions है 61 questions है और उसमें से 30 इस भाग में कराएंगे और अगले वीडियो में लास्ट वीडियो इंदी मैरातन का जो वाके शुद्ध कीजिये में second grammar first year PUC का two marks के लिए पूछते हैं इसलिए very important है जरूर इसमें से ही पूछते हैं किसी अन्य questions नहीं हो सकता है इसी question paper में आने वाले question paper में इसी से संभंधित questions लिखकर अभ्यास कीजिए अगर भूल जाएंगे तो अतिरिक्त प्रेश्न इसलिए दिखाया जा रहा है या सिखाया जा रहा है क्योंकि आपके जो exam के लिए अनुकूल हो ठीक है अतिरिक्त प्रेश्न इसलिए सवाल एक है आज मैंने यह काम करना ही है और इस वाक्य में क्या गलती है आपको डूड़ना है ठीक है क्या गलती है मैंने यह शब्द अजेब सा लगता है इसलिए आज मुझे यह काम करना ही है यहां मैंने इस शब्द के बदले हमें क्या करना चाहिए आज मुझे मैंने के बदले मुझे शब्द का प्रयोग करना चाहिए Next question, आज अखिल के जाना है, यहाँ कुछ शब्द संग्या शब्द है, यहाँ शब्द संग्या शब्द, अखिल को आज जाना है, यहाँ सही वाक्य है Next, तुम्हें ऐसा बाते नहीं करनी चाहिए, यहां तुम्हें सही है, और ऐसा बाते नहीं, ऐसी बाते, क्योंकि बाध शब्द स्रिलिंग है, वहां सही है नेक्स्ट क्वेशन, ध्यान दीजिए, तुम तुम्हारा काम करो, तुम्हारा शब्द, यह सेकेंडियर प्यूसी में भी यह सिंटेंस है, और फस्टियर प्यूसी में भी अत्रिक्त प्रश्णा आप सीख सकते हैं, तुम तुम्हारा काम नहीं, तुम अपना काम, तुम्हार हमने इसको विचार किया है Next question हमने इसको विचार किया है नहीं इस पर हमने इस पर विचार किया है इसको नहीं हमने इस पर विचार किया है Next question Sixth one कोई लड़के को आवाज दो यहां कोई लड़के को आवाज दो यहां गलत लगता है सहीग नहीं है, लड़के को कोई आवाज दो, लड़के को यहाँ पहला होना चाहिए, और कोई आवाज दो, कोई बुलालो इस तरह नेक्स्ट, वह जल में पोधे सिंच्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च् यहां मैं मंगलवार के दिन क्या है next होना चाहिए मैं आपसे first होना चाहिए आपसे second होना है मंगलवार के दिन मिलूँगा तीसरा और last one क्या है इसलिए मैं आपसे मंगलवार के दिन मिलूँगा ये सही है वह हिमालई परवत पर चड़ा और यह वह नहीं यह हिमालई पर चड़ा वह नहीं परवत भी नहीं हिमालई हमें पता है परवत है इसलिए परवत शब्द भी नहीं चाहिए वह यह शब्द गलत है उसके बदले में यह हिमालई पर चड़ा आप तो नहीं आये पर तुम्हारा बहाई आ गया था इस तरह आपको लिखना है जैसे देश ऐसा भेश यहां कुछ गलत है जैसा देश क्योंकि ऐसा आया है रेट जैसा देश वैसा भेश सही है नेक्स्ट क्वेशन वह जहां भी गया उधर का ही हो गया यहां देखिए वह जहां भी गया सही है वही का हो गया उधर का नहीं वही का हो गया हमारे यहां नेक्स्ट क्वेशन हमारे यहां का सब कुछ लुट गया यहां थोड़ा सा अजीब सा लगता है देखिए यहां का नहीं होना चाहिए कारक्चिन क्यों चाहिए नहीं चाहिए हमारे यहां सब कुछ लुट गया नेक्स्ट वन फूर्टिंथ यहाँ वही लड़की है इसको इनाम मिला था यहाँ वही लड़की है यहाँ वही लड़की है यहाँ तक ठीक है जिसको इसको नहीं इसके बदले में क्या होना चाहिए जिसको इनाम मिला था Next मेरे को आपकी सलाह नहीं चाहिए मेरे को लास्ट विडियो में ही बतायाता कि मेरे को शब्द उसे बदले तेरे को और मेरे को इस तरह प्रयोग नहीं करते हैं इसलिए आपको मुझे मुझे आपकी सलाह नहीं चाहिए next question वह शीला से लगुतम है वह शीला से लगुतम हम सब जानते हैं छोटे के लिए प्रयोग वने वाला शब्द है लेकिन वह शीला से छोटी है सही लगता है ठीक है लगुतम आकार के लिए देने हैं वस्तु नहीं है इसलिए next सब चात्रों में वह महान है सभी चात्रों में सभी चात्रों में वह महान है सही है next आप इधर बैठो आप इधर बैठो नहीं बैठो तुम बैठो लेकिन ओ इस तरह होता है हो उठो जागो इस तरह तुम इसलिए singular नहीं है आप बहुवचन है ना बहुवचन है इसलिए क्या है आप इधर बैठ ये सही है ये गलत है बैठो नहीं होना चाहिए next सुनिए यह काम कर दो सुनिए यह काम कर दीजिए क्योंकि सुनिए याने बहुवचन रूप में प्रयोग किया है इसलिए यह काम कर दीजिए सही वाक्य है next question मैं आपका दर्शन के लिए फिर जाओंगा see क्या है यहाँ नुकता भी नहीं चाहिए right और आपका दर्शन नहीं मैं आपके दर्शन के लिए सही है ठीक है मैं आपके दर्शन के लिए फिर आओंगा next अब आप जा सकता है आप जा सकते हैं क्या है अब आप जा सकते हैं है के उपर अनुस्वार है next question 22nd question मैंने आगरा जाना है अब मैंने शब्दों भी नहीं करना चाहिए सही नहीं है इसके पर्याय में आपको क्या करना चा मुझे आगरा जाना है सही वाक्य है next question वे एक सप्ताह रुकेगा वे एक सप्ताह वे यानि कई लोग है रैट इसलिए एक सप्ताह रुकेंगे रुकेगा नहीं रुकेगा एक वचन के लिए प्रयोग होता है यहां गलत है यहां बहुवचन है रैट वाक्य का यानि वाक्य का पहला पद बहुवचन में हैं अंतिम पद भी कैसे होना चाहिए बहुवचन में ही होना चाहिए इसलिए वह नहीं है वे हैं वे एक सब्ताह रुकेंगे इसलिए वह तक ठीक है आपको क्या करना चाहिए बैठो नहीं प्रयोग करना है इसलिए पिताजी आप वहां उस जगह बैठ जाईए इस तरह प्रयोग करना है रमेश तीन आम खाए रमेश ने ने का प्रयोग जरूर करना चाहिए रमेश ने तीन आम खाए सुरेश, मालती और जूही खाना खा रही है यहाँ सुरेश पुलिंग है मालती स्त्रिलिंग है और जूही अलसो स्त्रिलिंग है लेकिन दो स्त्रिलिंग और एक पुलिंग आया तो क्या है वाक्य पुलिंग में ही होना चाहिए जैसे कि सुरेश मालती और जू ही खाना खा रहे हैं इस तरह होना चाहिए तुम किताब पढ़ लिये हैं यह अजिब लगता है लिये हैं नहीं तुम्ने किताब पढ़ ली हैं इस तरह होना चाहिए Next, महत्मा गांधी का देश सदा आभारी रहेगा सिंटेंस के शब्द हदल बदल हो गये हैं इसे सही तरीके से लिखना है Next, शरीर पर कोई अंग होते हैं कई अंग होते हैं, शरीर के पर नहीं उपर नहीं होता है, अंदर बाहर सब कुछ है Next, हमारे माताजी मेले में गये हैं हमारे नहीं, हमारी माताजी मेले में गयी हैं Next, 31st कोईशन तक हम लोग इस वीडियो में डिसकस करेंगे अगले वीडियो में आगे जो कोईशन हैं उसे सौलू करेंगे मैंने एक विक्ती बहुत दुबला पतला देखा यहां कुछ अजीब सा लगता है मैंने एक बहुत विक्ती नहीं विक्ती कहा होना चाहिए? इधर आना चाहिए मैंने एक बहुत दुबला पतला विक्ती देखा इस तरह वाक्य में प्रयोग करना चाहिए अभी तक मेरा चानल सब्सक्रेब नहीं किये हैं तो चानल सब्सक्रेब कीजिए वीडियो को अंत तक देखने के लिए धन्यवाद और चानल में जुड़े रहिए क्योंकि नए नए वीडियोस बनाएंगे चो प्रीविएस वीडियोस आपके लिए बनाया है उससे भी आप उ भ्यास कर सकते हैं, फॉलो कीजिए, शेर कीजिए, लाइक्स कीजिए, कमेंट तो करते रहिए, क्योंकि आपके कमेंट के अनुसार और आने वाले वीडियो में बदलाव लाके सिखा सकते हैं, और बेल एकन दबाना, भूलिए मत, क्योंकि नए नोटिफिकेशन अपने आप मि और आप अपने दोस्तों के साथ, रिष्टेदारों के साथ भी शेर कीजिए, वीडियो को अन्त तक देखने के लिए धन्यवाद चात्रों, नेक्स्ट क्वेस्टन, 32nd question to 61 questions तक हम लोग अगले वीडियो में सिखाएंगे, भाग चार्म हिंदी मैरतन में सिखाएंगे, तब अपत के लिए धन्यवाद चात्रों, बाई, टेक केर